रामस्कार मेरे प्यारे विद्यार्थियों और दोस्तों आज हम बात करेंगे एक छोटा सा टोपिक है राष्टिये सवतंतरता संग्राम में उद्ध बहुदक नारी जैसे की प्यारे विद्यार्थियों हमारा टोपिक चला था आधुनिक भारत का इतिहास जो की 1857 का जो प्रत्थम शवतंतरता संग्राम माना जाता है उससे लेकर के और हमने आजादी तक की संपुर्ण जानकारी ये कहो पूरी कहानी हमने देखी थी जिस परकार से राष्टिये आंदलन को तीन भागों में या तीन काल में बाटा जाता है जैसे कि 1885 से 1905 उदारवादियों का काल कहलाता है वहीं हमने देखा 1905 से लेके और 1919 तक वो उग्रवादी अतिवादियों का काल कहलाता है और उसके बाद में 1919 से 1947 तक गांधी युक के नाम से जाना जाता है तो प्यारे विद्यातियों ये सारी कहानी हमने कम्प्लेट कर ली उसके बाद में हमने देखा भारतिय राष्टिय कॉंग्रेस का आजादी के अंदर कितना योगदान था कैसी भूमिका थी भारतिय राष्टिय कॉंग्रेस की स्तापना हमने देखी उसके पिचपन आधिवेशन जो हुए 1948 से पहले उनके बारे में भी हमने विस्तार से देखा कॉंग्रेस के बारे में जो विद्वानों ने अलग-अलग कथन कई तथे बताए उनके बारे में भी हमने देखा प्यारे विद्यार्टियों और उसके बाद में वर्तमान में कॉंग्रिस की स्तीती के उपर भी हमने चार्चा की लोकसवा राजिसवा में क्या स्तीती है कॉंग्रिस पार्टी की तो प्यारे विद्यार्टियों भार्ती राष्टिये आंदौलन या सोतंदता संगराम से ही जुड़ा हुआ ये एक छोटा सा टोपिक है लेकिन बहुत ही महत्तपुन है मेरे प्यारे विद्यार्टियों इसको जरूर तियार करना क्योंकि कई बार दिखा जाता है पेपर में इससे भी क्यों संग बना दिया जाता है जैसे कि आपने सुना होगा सवराज मेरा जनमसिद अधिकार है मैं इसे लेका रहूंगा ये बहुत बार पूछा जाता है कि ये किसका नारा या किसने कहा था किसका कथन है तो बाल गंगादर तिलक का है इसी प्रकार करो या मरो का नारा किस ने दिया ये कि उसन भी आपने बहुत बार देखा होगा महत्मा गांधी ने दिया आराम हाराम है तो मुझे खोंदो मैं तुम्हें आजादी दूँगा इनकलाब जिन्दाबाद ऐसे नारे आपने देखे होंगे प्यारे विद्यातियों जो उद्गोष माने जाते जो भूमिका निभाई थी हमारे क्रांटी कारियों ने या एक प्रकार से महन पुर्सों ने तो ने आज हम याद कर रही हैं प्यारे विद्यातियों जैसे कहा जाता है ना कि आजादी का असली मतलब वही समझ सकता है जिसने कभी गुलामी देखी हो हम तो सौभग्य साली है कि हमने आजाद भारत में जानम लिया लेकिन हमें कभी भी देश के उन वीरसपुतों को उन सौतंदता सैनानियों को नहीं भूलना चाहिए जिनके अथक परियाशों से उनकी महनत से हमें आजादी मिली प्यारे विद्यातियों तो आज हम उन्हे ही नमन करते हैं सर्दहन ज ये गए उद्गोस नारे के बारे में आज हम देखेंगे प्यारे विद्यातियों तो अती महतपुन टोफिक है इसे जरूर त्यार करना जैसे कि मैंने यहाँ पर 21 महतपुन नारे लिखेंगे प्यारे विद्यातियों जो पेपर में पूछे जाते हैं तो देखो सासे पहले न में जहासी का जो नेतर्ट्व कर रही थी हमारी परमुक सौतंदरता सैनानी कही जा सकती है कहा भी जाता ना खूब लड़ी मर्दानी वो तो जहासी वाली रानी थी तो याद देखना मैं अपनी जहासी नहीं दूँगी ये किसका वचन या किसका नारा है तो रानी लक्षमी गोर करना प्यारे विद्यातियों नमबर दो मारो फिरंगी को किसने कहा मंगल पांडे अठारा सो स्तावन की क्रांती में सहीद होने वाला प्रत्थम सिपाई यही था मंगल पांडे जिनोंने क्या कहता मारो फिरंगी को ये बात किसने कही थी तो याद ना मंगल पांडे न परमी सवराज मेरा जनम सिद्र अधिकार है मैं इसे लेकर रहूंगा ये किस ने कहा था बाल गंगादर तिलक ने कहा था प्यारे विद्यातियों गोर करना कि सवराज मेरा जनम सिद्र अधिकार है मैं इसे लेकर रहूंगा उसका नमबर च्यार very very most important है करो या मरो do and die करो या मरो और अंगरे जो भारत छोड़ो ये नारा किसने दिया था किसने संबोधन दिया था महात्मा गांधी ने दिया था 1942 जब भारत छोड़ो आंदोलन चलाया जा रहा था उस समय भारतियों के अंदर जोस भरने के लिए और य या तो भारत को आजाद कराओ या फिर मर जाओ एक काम तो करो भारतवासियों तो उस समय कहा था करो या मरो और उसी समय अंगरे जो को कहा था अंगरे जो भारत छोड़ो किसने महात्मा गांधी ने कली रहे प्यारे विध्यातियों, आरहा कैसे उमें, हम बात करें हैं, राष्टे सोतंतरता संगराम में उद्धभुतक नारे, जो हमारे सोतंतरता सैनानियों के दूरा, उस समय भारतियों के अंदर, जो उस जज़बा जनून बढ़ने के लिए, जो उनोंने अपने नारे दिय वो उनके उपर आज हम चरचा कर रहे हैं प्यारे विद्यातियों। करने के लिए प्रिश्रम करने के लिए कहा था कि आराम हराम है हमें काम करना होगा अंग्रेजों को यहां से भगाना होगा आजादी प्राप्ट करनी होगी हमारी भारत माता को आजाद करवाना होगा तब कहा था आराम हराम है उन सवराज चाहिए हमें 1903 में कहा था ना लाहूर कॉंग्रेस अरिवेशन में तो ये बात किसकी है पंडित जवहार लाल नहरू की है प्यारे विजातियों गौर करना कलियर है ना आरा न समझ में उसके आदमे नमबर 6 करमत दो किसने कहा था कि अंग्रेजों को जमिदारों को शामंतों को करमत दो उनका विरोध करो उसके आदे नमर साथ जैहिन्द दिल्ली चलो तुम मुझे खोन दू मैं तुम्हें आजादी दूँगा किस ने कहा? शवास्चन्दर बोस ने कहा था गौर कर्na प्यारे विधार्तियों तुम मुझे खोन दू मैं तुम्हें आजादी दूँगा कहा जाता है कि चार जुलाई उनिसो चम्मालिस को बर्मा के अंदर भारतवासियों को संबोधीत करते वे स्वास्चंद्र बोस ने ये बात कही थी गौर करना प्यारे विद्धार्तियों अती महत तपुन है नमबर आठ वंदे मातराम किसने वकीमचन चाटर जी जो कि कहा जाता है कि हमारे राष्टिय सौतंदरता संगराम में और ये नारा बहुती पौपलर हुआ था हर करामती कारी के एक परकार से मुहें में ये नारा था कौनसा वंदे मातराम जो कि वकीमचन चाटर जी का आनद मठ जो उपनियास है उसके अंदर ये गीत है वंदे मातराम वहीं से ये लाइन ली गई है वंदे मातराम तो गोर करना प्यारे विद्धार्तियों बहुती महत तपुन है नमर नो इनकलाब जिन्दावाद शामराजेवाद का नासो इसने का सरदार भागाशिंग ने जिसके नाम के सुनते ही हमारे अंदर जो ज़जवा जनुन आ जाता है देखो छोटी सी उमर में कितना बड़ा नाम कमा गई सरदार भागाशिंग इनकलाब जिन्दावाद इस नारे को पॉपुलर किया था शारदार भागाशिंग ने लेकिन याद अचना प्यारे विद्यार्टियों इनकलाब जिन्दावाद का जो नारे वह मुस्लिम नेता हसरत मोहानी द्वारा बनाया गया था लेकिन कहा जाता है कि भगत सिंग ने इसे लोग पिरिये बनाया था भगत सिंग ने इसे लोग पिरिये बनाया था 8 अपेल 1929 की घटना याद आ रही है प्यारे विद्यारतियो जमनी इतियास में पढ़ी है तो यादकना 8 अप्रेल 1929 तो जब दिल्ली के अंदर असेमली में बंब फेका गया था जो की सरदार भागा सिंग और उसके साथ में थे बड़कवे सरदत इन दोनों ने और उस समय ही इस नारे को लोग पिरिये बनाया था खुद वहां पे एक प्रकार से भागे नहीं इनकलाब जिन्दावाद का नारा देते वे और अंदरेजों के सामने गिरपदार हो गई प्यारे विद्यातियों गौर करो बहुती महत्तपुने इनकलाब जिन्दावाद शामरा जेवाद का नासो किस ने दिया ये नारा यादन सर्दार भागा सिंग ने दिया था बहुती महत्तपुन है कई बार कंप्पडिशनों में पूछा भी जाता है प्यारे विद्यातियों गौर करो अती महत्तपुन है उसके बाद में सारे जहां से अच्छा हिंदूसता हमारा किसमें का मुहमद इकबाल ने कहा था इसको लोग पिर ये बनाया था सारे जहां से अच्छा हिंदूस्ता हमारा मुहमद इकबाल की पंक्ती है ये गौर करना प्यारे विद्यार्थियों नमबर ग्यारा दुस्मनों की गोलियों का हम सामना करेंगे आजाद है आजाद ही रहेंगे किसने का चांदर सेकर आजाद ने कहाता प्यारे विद्यार्थियों गौर करना दुस्मनों की गोलियों का हम सामना करेंगे आजाद है आजाद ही रहेंगे चांदर सेकर आजाद आजाद नाम से भी आप एक प्रकार से अनुमान लगा सकते हो और चांदर सेकर आजाद ने एक और भी कहा था, याद है क्या प्यारे विजातियों, चैंदर सेकर आजाद ने कहा था, अब भी जिसका खून ने खोला, खून नहीं वो पानी है, जो ना आए देश के काम, वो बेकार जवानी है, किसमें कहा था, चैंदर सेकर आजाद ने कहा था, प्यारे विजातियों, परसाद बिस्मिन ने ये बात कही थी इसे लोग पर लिए बनाया था उस समय भारत के नौजवानों में जजबा जोस जनुन जो कि अंग्रेजों का मुकाबला कर सके तब हमारे नौजवानों को एक परकार से ऐसी पूर्दी दी थी और कहा था सर फरोसी की तमन्ना अब हमारे दिल में हैं देखना है जोर कितना बाजवे कातिल में हैं तो ये किसने कहा था राम परसाद बिस्मिन ने कहा था प्यारे विद्यार्थियों गोर करना अती महत्तपुन है एक से बढ़ करके एक महत्तपुन नारे या उद्बोधक है गोर करना प्यारे विद्यार्थियों उ उसका विरोध किया जाता है बंबै में तो उस समय लाला-लाजपत्राई ने भी विरोध किया और एक नारा भी दिया था शाइमन गो बैक गौर करना प्यारे विधार्तियों अती महत्वपुणएं और उस समय ही तो लाला-लाजपत्राई के लाठिया पड़ीती और उस समय का एक एक लाठी है जो यह आपके लिए कील का साबित ताबुत साबित होगा ऐसा उन्होंने का और यही हुआ गोर करो प्यारे विद्रार्थियों उसके आदमी 14 नमर सत्यमेव जैते मदन मोहन मालविय ने लोग प्रिये बनाया था जो कि हम कहते ना सत्यमेव जैते जो कि जो हम देखते हैं लिखावे होता है ना जो हमारा सोक्षतम है उसके ऊपर सत्यमेव जैते सत्यमेव, जैते की हमेशा जीत होगी, जै होगी गोर करना प्यारे विद्रार्थियों मदन मोहन मालविय ने ये बात कही ती पंद्रा नमर है जै जगत विनोवा भावे आचारी विनोवा भावे ने जै जगत का नारा दिया था सोला नमर है हिंदी हिंदू हिंदोस्तान ये महतपुन कई बार कंपिडिशन में पूछावी जाता है हिंदी हिंदो हिंदोस्तान भारतिंदो हरिश्चंदर ने ये नारा दिया था एक प्रकार से उद्भौदक नारा दिया था प्यारे विद्यातियों गौर करना सतरह नमर है विजेई विस्वेति रंगा प्यारा शामलाल गुपता ये गीट किसका है शामलाल गुपता है उसकी पहली पंक्ती है जो उद्वोधत नारे की रूप में परियोग ली जाती है प्यारे विजाती हो गोर करना अठारा नमर है प्रादीन सपना हूं सुक नाही गोष्वामी तुलसी दास कहते हैं कि प्रादीन सपना हूं सुक नाही जो प्रादीन है जो गुलाम है उसको सपने में भी सुक नहीं होता गोर करना प्यारे विजाती हो प्रादीन प्रादीन का मतलब गुलाम सपना हूं सपन ओके अंदर भी वह इसको 7 में में यूछी सपने में बूफ को सपने में भी उसका मालिख दिखतार यूष के उपर अन् motherfakard करता इस प्रकार से तो प्रादिन सपनहु सुखे ना ही इसने कहा था गो स्वामी तुलसी दास ने वेदों की ओर लोटो हमारे हिंदु ध्रम के पुनत्थान का अक्रामत योधा कौन था स्वामी द्यानन्द सार्श्वती उन्होंने का वेदों की ओर लोटो हमारे जो चार वेद है न और बीस नमबर यह उन्निस तो हम कह सकते हैं आजादी से पहले पहले राश्टिय सोतंदर ता शंगराम में उद्बहुतक नारे थे यह हम वीस नमबर देख सकते हैं जै ज़वान जै किसान लाल बहादूर सास्त्री तब 1965 जब भारत पाकिस्तान का युद हुआ था उस समय कहा जाते है कि लाल बहादूर सास्त्री ने ये उद्गोश्टना एक परकार से उद्बहुदक नारा दिया था गोर करना जै जवान हमारे फोजी भाई उन्हें तो जै जवान कहा और उस समय जो अकाल की स्थिती बनी ह तो हमारे किसानों को भी जै किशान कह करके संबोधित किया था प्यारे विद्धातियों गोर करना ये बहुत बार पेपर में पूछी भी जाती है जो मैंने हाइलाइटर से हाइलाइट करके उनको गोर करना प्यारे विद्धातियों अती महत्तपुन है ये कई बार कंपेड पूछा भी जाता है और उसके बाद में हम देख सकते हैं 21 नमबर जो की जै जवान जै किसान ये तो लाल बादुर सास्त्री का था और उसके अंदर जै विग्यान सबत जोड़ दिया 1998 में में जो की कौन अटल विहारी वाजपेई अटल विहारी वाजपेई में ये नारा दिया था जै जवान जै किसान जै विग्यान गौर करना प्यारे विद्यातियों तो आज हमने बात की राष्टिय सोतंतरता संग्राम में उद्भौदक नारे गौर करो प्यारे विद्या हैं इस नाते हमारा ये फर्ज बनता है कि हमारे राष्टे सोतंतरता शंगराम के जो सोतंतरता सैनानी है उन्हें याद रखना चाहिए जिन्होंने अपने प्राण नियोच्छावर कर दिये देश की रक्षा के लिए ये मानो भारत माता को आजाद करवाने के लिए उन्होंने सर्वस्वै अपना निऊचावर कर दिया था अपना घर परिवार सब छोड़ करके भारत माता की रक्सा के लिए आजादी के लिए तत्पर रहे थे और ये मानो अपना पूरा जीवन निऊचावर कर दिया था प्यारे विजातियों तो उनके उद भौदक नारे हमें याद हो और वैसे ही हमारे कंपेडिशन में भी ये पूछे जाती है गोर करना प्यारे विजातियों तो एक तो जय जवान जय किसान जय विज्ञान जरूर तियार कर लेना अटल वियार वाजपी का है जय जवान जय किसान लाल बादूर सास्त्री का है वेदो के ओ लोटो स्वामी प्यारन सारस्वती का है, हिंदू, हिंदूस्तान, भार्तिंदू अरिश्चंदर का है, वहीं साइमन गोबैक, लाला लाज पत्राई का है, गोर करो प्यारे विदातियों, बहुती महतपुन है, साइमन गोबैक, ये भी पूछा जा सकता है, उसी परकार हम देख सकते हैं, इन विद्याटियों बहुत से यह मानुसमापन के समय कहते हैं जै हिंद हमारे नौजवान या एक परकार से हमारे जो भी महानपूर्स हैं जो भारत के नागरिक है वो जै हिंद का एक परकार से उद्बोध करते हैं इसी परकार आप अराम हराम है पंडी जोहानलाल नहरुनी इसी प्रकार करो या मरो महात्मा गांधी सवराज मेरा जनमसिदा धिकार है मैं इसे लेकर रहूँगा बाल गंगादर तिलक तो ये थे महत्वपुन प्यारी विद्यार्थियों गौर करना राष्टिय सोतंतता संग्राम में उद्भौधक नारे कैसा लगा प्यारे विद्यार्थियों ये वीडियो आपको जो हमारे राष्टिय आंदोलन से ही सम्मंदित है वेरी वेरी मौश्ट इंपोर्टेट है प्यारे विद्यार्थियों तो मिलते हैं अगले वीडियों में तब तक खुस रहिए हसते रहिए मुस्कोराते रहिए प् नए टोपिक के साथ मिलेंगे प्यारे विधार्थियों तो वापस वही बात दोहराना चाहूंगा मेरे लाडलो याद रखना सब का खयाल रखना पर अपना भी खयाल रखना हमेशा मुस्कुराते रहना कभी अपने लिए तो कभी अपनों के लिए तो मेरे प्यारे विधार्थियों प्यारे दोस्तों और मेरे युवा साथियों आपने अपना किम्ती समय निकाल करके और मेरा ये वीडियो देखा और सुना उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद